जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, शौक की ना तो कोई कीमत होती है और ना ही कोई उम्र। और इसी का एक एग्जाम्पल है मेरे पास में ये बीस्ट डेविल। अगर इस पर बैठ के मैं दिखाऊं तो बैठने वाले की शान अपने आप ही बढ़ जाएगी और चलाने वाला सोचेगा कि मैं क्या चला रहा हूँ। और लोग इसको बीच में ऐसे मुड़ मुड़ के देखते हैं, रोड पे इकट्ठे होके सब गाड़ियाँ रोक रोक के देखते हैं कि ये काम किया है तो क्या किया है। अब देखते हैं इसको डिटेल में कि इसमें क्या क्या काम हुआ हुआ और कैसे कैसे हुआ है। आओ मैं दिखाऊं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके टैंक से, जो इसकी सबसे प्यारी चीज़ है। तो टैंक है ये, और टैंक के ऊपर जो ये स्कल वर्क बना हुआ है गोल्ड लीफ के साथ में, और ये जो गोल्ड फ्लेक्स हैं इसके साथ में, ये आउटस्टैंडिंग है। ये कोई छोटे मोटे पेंटर्स का काम नहीं होता, इसके लिए आपको पेंट ब्रश टाइप्स आर्टिस्ट चाहिए होते हैं जो कि ऐसे काम को कर सकें। आप अगर देख पा रहे हैं तो एक एक दांत इसका, एक एक जो ये स्कल के अंदर जो ये हैं क्रैक्स, ये तक बना रखे हैं। और ये कोई स्टेंसिल वर्क नहीं है, ये बंदे ने खुद अपने हाथ से पेंट किया है और पेंट ब्रश टूल से उसको ये वाले जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, जो डेप्थ होती है, ये दी गई है। टैंक पे इतने स्कल वर्क और ये जो आपने काम देखा, इसके साथ में अगर गौर से देखो तो यहाँ पे इसके जो रिम्स हैं ये भी गोल्डन क्रोम है, जो शॉकर्स हैं ये भी गोल्डन क्रोम है, और इन्होंने ये बैरल एग्जॉस्ट लगा रखा है। इसके ये वाले फेंडर्स, जो ये वाली जो केसिंग होती है ये भी गोल्ड है, किक भी गोल्ड है। मतलब एक टेस्टफुली इसको कंट्रास्ट क्रिएट किया गया है इसके साथ में। मैट ब्लैक इंजन और ये गोल्डन केक, और ये जो आप गोल्डन कलर के पार्ट्स देख रहे हैं ये एक कंट्रास्ट क्रिएट करते हैं। और फिर अगर हैंडल की बात करें तो सेम कलर के साथ में गोल्डन हैंडल, उसके ऊपर एक बार, शीशे, लीवर्स, सब कुछ ब्लैक एंड गोल्ड। सिर्फ स्कल स्कल ही नहीं, सिर्फ गोल्डन और ब्लैक ही नहीं, इसमें कुछ ऐसा पर्सनलाइज्ड वर्क है जो कि बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है और जो हमारी पर्सनैलिटी को, जो प्रोफाइल को दिखाता है। अब मैं दिखाता हूँ वो चीज़, बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी चीज़ है। अगर आप ये फेंडर देखें तो इसमें ये गोल्ड लीफ का जो काम हुआ हुआ है, इसके नीचे अगर आप यहाँ से देखें इसको सीधा करके तो ये ओम और यहाँ पे लिखा हुआ है गायत्री मंत्र। ये देखिए पर्सनलाइजेशन, ये गायत्री मंत्र यहाँ लिखा हुआ है और कितना ब्यूटीफुली डिजाइंड है। बिल्कुल जो बाइक है उसका जो PAINT job है उसमें मैच हो रहा है, मर्ज हो रहा है। और सेकंड चीज़ पर्सनलाइजेशन की, तो वाह भाई क्या ही कहने कि भाई जो पेंट स्कीम है, जो PAINT job है, उसके अंदर अपना नाम, जो ऑनर है उसका नाम कैसे मर्ज किया जाए, कैसे उसके अंदर इंटीग्रेट किया जाए। और दोस्तों ऐसे कामों को हम बोलते हैं क्वालिटी वर्क। और जो क्वालिटी वर्क होता है ना, वो अलग ही मार्केट के अंदर अलग ही तरीके से दिखता है, वो भीड़ में अलग ही चीज़ चमकती है वो। तो अब मैं बुलाऊंगा इसके ऑनर को, जिनका कि मैं आपको दिखाऊंगा नहीं कि वो कौन है, उनसे पूछेंगे कि ये कैसे कैसे बना और क्या क्या बना।
अगर आप थोड़ा क्लोजली देखेंगे इस गायत्री मंत्र को तो ये जो पैटर्न है और ये जो पैटर्न है, आप देखेंगे ये पीछे बिल्कुल रनिंग में आ रहा है, एक सीधे सीधे स्ट्रेट फॉन्ट में, जो इसको एक पीछे का बैकग्राउंड कॉन्ट्रास्ट दे रहा है, इसको एक थ्री डी इफेक्ट दे रहा है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हमारे इंडियन रिचुअल्स में ये है कि सर कोई भी शुभ काम करने से पहले गायत्री मंत्र का जाप ज़रूर होता है। और मेरा ये बिलीफ है कि जब तक हम प्रेयर्स में, फेथ में, गॉड में बिलीव करते हैं तो हमारे साथ हमेशा अच्छा ही होता है और गॉड भी हम पे अपनी ग्रेस बना के रखता है। तो ये एक पैटर्न था सर जो मैंने कैरी फॉरवर्ड करा है कि पूरी बाइक का एक थीम हो कि कोई आउट ऑफ थीम ना जाए, सब कुछ उसी के अंदर इंटीग्रेटेड हो। तो इसलिए ये ओम भूर्भुवः स्वः भी उसी के अंदर इंटीग्रेट करवाया है।
अच्छा, तो जब आपने सोचा कि मैं अपनी बाइक को कुछ कस्ट, कस्टम करवाऊँ, कुछ कस्टमाइज़ करवाऊंगा, तो दिमाग में कोई प्लान था या फिर जिन लोगों के पास गए उन लोगों ने आपको प्लान दिया?
आ, सर आप हंसेंगे तो नहीं मुझ पर, बट ये प्लान करने में मुझे एक साल लग गया। एक एक चीज़ को डिटेल में लेने में, डिज़ाइन करने में, पूरा एक फॉर्मेशन बनाने में कि कुछ ज़्यादा ना लगे, कुछ कम ना लगे, तो काफ़ी टाइम टेकिंग चीज़ थी ये। ऑब्वियसली उन्होंने भी मुझे अपने आइडियाज़ दिए, उन्होंने मेरे साथ शेयर करा कि किस चीज़ को क्या बेटर कर सकते हैं, और तब इस पूरी बाइक का डिज़ाइन क्रिएट हुआ और उसके बाद इस पर काम स्टार्ट हुआ है। आपका मडगार्ड तो PAINT job हो ही गया है, बट अगर आप नोटिस करेंगे तो royal Enfield में जो फोर्क आती है ये एल्युमिनियम कलर में आती है, इस सिल्वर कलर की होती है। अब पूरी bike sir black and golden है और वो अगर सिल्वर कलर में लगती तो वो अजीब लगती, तो इसको भी एक गोल्ड पेंट किया गया है सर। इस फोर्क में भी अंदर से भी ये पूरा निकाल के अच्छे से गोल्ड पेंट करा गया है। Same with alloys sir, alloys आप सिल्वर ले लीजिए, कोई भी ले लीजिए, कोई मैच नहीं करता। ब्लैक एलॉयज़ कुछ खास नहीं लगते सर। एक ऐसी आई टर्निंग चीज़ चाहिए थी कि हाँ यार चलते हुए लगे कि लोग एकदम से आई कैच कर लें कि हाँ यार ये क्या जा रहा है जी, मज़ा आ जाए।
हम्म, मज़ा आ जाए। और बीच में एक छोटा सा स्कल भी है।
बीच में छोटी छोटी डिटेल्स भी हैं सर, जब बाइक पे स्कल्स हैं तो टायर कैप में भी स्कल्स होने चाहिए।
अच्छा, आप चलते हैं टैंक की तरफ।
जी
तो ये टैंक पे जो स्कल्स बने हुए हैं, ये जो डिज़ाइन है पूरा, ये आपके दिमाग से बना हुआ है या फिर आर्टिस्ट ने प्लान दिया, पहले एक आइडिया दिखाया उस हिसाब से?
जी आ, सर मैंने उनको स्कल्स बताए थे कि फॉर्मेशन किस तरह से होनी है। उनका टच ये था कि एक स्कल हमारा मेन स्कल है वो नॉर्मल है, साइड वाले थोड़े टिल्ट हो गए हैं और लास्ट में जो स्कल जाता है उसका माउथ खुल जाता है। तो आप देखेंगे मुंह खुल रहा है, ये थोड़ा बंद है, ये बंद है और ये पूरा बंद है। तो ये फॉर्मेट सर उन्होंने किया है। बाकी स्कल्स का आइडिया मेरा था, पीछे के बैकग्राउंड का आइडिया मेरा था, उसको फॉर्मेशन उन लोगों ने दी है। अ, सर इसको बनाने में almost two and half three months लग गए, क्योंकि ये सर एक ऑर्डिनरी PAINT नहीं है, एक छोटे जॉब नहीं कि आपने PAINT लिया एंड पूरे पे स्प्रे कर दिया। इसमें बहुत डिटेलिंग की ज़रूरत होती है, बहुत मेहनत भी लगती है, और अगर एक छोटी सी चीज़ भी गलत चल जाती है तो उसको रिपेंट करना पड़ता है। और गोल्ड लीफ के साथ सर बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि उसको बार बार हम एयर ब्रश नहीं कर सकते, वो सिंगल हैंड वर्क होता है। और इसमें डिज़ाइनिंग देने में एफर्ट्स जो आर्टिस्ट के हैं वो सर बहुत टाइम टेकिंग होते हैं। तो एक स्कल को बनाने में दो दिन आराम से लग जाते हैं, और डिटेल्स ऐड करने में कि कहीं ज़्यादा ना हो जाए, कम ना हो जाए।
और ये डिटेल यहाँ पे दिख भी रही है, जो कि इनकी डेप्थ है, जो इसके अंदर जो एक ऐसा सा लग रहा है कि सच में एक गोल्डन स्कल ही लिखा हुआ है, लगा हुआ है।
जी। और ये सर आपको धीरे धीरे ऐसा लगेगा कि थोड़ा थ्री डी इफेक्ट में दे रखा है, उसको इतना हाईलाइट किया गया स्कल्स को कि लगे कि यार हाँ यार थोड़ा थ्री डी लुक दे रहा है वो। उस तरफ से देखेंगे तो इसका जो गियर है, यहाँ तक कि किक है, वो भी प्योर गोल्डन में है। और यहाँ तक कि छोटे छोटे जो मेन नट्स होते थे जिनको हम कर सकते थे वो भी गोल्डन किया जाए गया है। यहाँ पे हमारी सीट की स्प्रिंग्स भी गोल्डन है, जिसे हम पकड़ के स्टैंड को खड़ा करते हैं वो भी गोल्डन है।
ओके, PAINT job से ऊपर की तरफ चलते हैं तो थोड़े से पर्सनलाइजेशन की तरफ आते हैं। ये जो मैं देख रहा हूँ इतने सारे स्विचेस है, तो ऐसा लग रहा है जैसे प्लेन का कॉकपिट होता है। <laughs> तो ये यहाँ पे कॉकपिट बना दिया क्या?
अ, सर ये कॉकपिट ही समझ लीजिए। Actually red and black switches sir जब बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना तो एक अगली लुक देने लग जाते हैं बाइक को। तो वहाँ के जो आर्टिस्ट हैं, जो वर्कर्स कर रहे हैं, उन्होंने स्पेशली ये बॉक्स खुद हाथों से बनाया है। ये फाइबर का बना हुआ है, इसके ऊपर क्लियर करके इसको बिल्कुल एक प्रॉपर फिटिंग दी गई है। और ये सारे वर्केबल स्विचेज हैं, सब स्विचेज किसी न किसी लाइट के हैं। मेन इतने स्विचेज इसलिए हो गए सर, हर लाइट का इंडिविजुअल है, तो आपकी बैटरी पे वो लोड नहीं गिरते। आपको जो लाइट यूज़ करनी है सिर्फ आप उसी का स्विच यूज़ करेंगे।
उसके बाद ये मिरर्स लगाए आपने, ये लगाए एडजस्टेबल लीवर्स।
जी, ये सब मेरे हमारे KingIndian के ही मिरर्स हैं। ये एडजस्टेबल लीवर्स भी वहीं से आए हैं and supreme quality and outstanding.
अच्छा, अब देखते हैं ये वाले स्विचेस हैं, ये क्या काम करते हैं। तो एक एक करके एक एक स्विच हम ऑन करेंगे। पहले पहला वाला स्विच ऑन करो। ये स्विच किस चीज़ का है?
ये सर आपकी ये जो झूला लाइट है सर, और ये फ्लोर पे एक ब्लू लाइट आती है जो हमें रात को दिखेगी।
अच्छा, ये जो नीचे लाइट जल रही है। हम्म तो ये जो फ्लोर पे जो लाइट आ रही है ये कहाँ से आ रही है?
ये सर एल ई डी लाइट है ये, और एक ये आपकी यहाँ पर लगी हुई है इंजन के नीचे, और आपकी यहाँ पर ये एल ई डी लाइट्स लगी हुई हैं।
हाँ, अच्छा ये, अच्छा इसके अंदर,
थर्ड स्विच सर आप नीचे प्रोजेक्टर्स देखेंगे लेग गार्ड पे जो लगा हुआ है उसका है।
अच्छा ये जल गए। ये क्या बात है यार, मतलब ये तो सीरियसली प्लेन वाला ही कॉकपिट हो गया, हर एक चीज़ का सेपरेट बटन।
जी सर, ये बैटरी लाइफ में बहुत इम्प्रूव करते हैं।
अच्छा, और नेक्स्ट देख देखते हैं नेक्स्ट बटन किस चीज़ का है।
सर ये इन्हीं प्रोजेक्टर की रिंग्स का है।
अच्छा, तो मतलब सिर्फ दिन में जब डी आर एल जलानी हो तो D R L D R L हो गई, और जब रात को हमें फॉग लैम्प चाहिए हो तो फॉग लैम्प हो गए।
ji जी।
नेक्स्ट।
नेक्स्ट सर आपका ये मेन हेडलाइट का आ जाता है, ये हमारी मेन हेडलाइट
हम्म, ये है, ये ये हेडलाइट हो गई। अच्छा, और
जी। एंड ये सर ये स्विच सारे डी आर एल्स का है जो हमारे हैंडल बार में है, हेडलाइट में है एंड यहाँ पे हेडलाइट।
अच्छा, हम्म, ओके, यहाँ पे भी लगा रखे हैं और ऊपर भी लगा रखे हैं, मतलब एक बटन से सारे के सारे डी आर एल ऑन हो जाएंगे।
जी सर। जी
अच्छा, अगर वो अपने सेपरेट सेपरेट वाले स्विच से बंद भी हैं तब भी।
जी
अच्छा, अभी बता रहे थे आपकी इसके अंदर तीन टाइप्स के हॉर्न्स हैं, वो वो कैसे?
सर, इसमें एक्चुअली एक हमारा जो कंपनी,
हाँ,
एक तो हमारे ये रूट्स का मेगासोनिक है, और आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर एक हमने स्विच लगा रखा है, इसको चेंज करके हमारे कंपनी हॉर्न्स बज जाते हैं।
हम्म, अच्छा, वाह भाई वाह, मतलब अगर पुलिस वाला पकड़े तो भैया ये ये कंपनी के हैं और ये ये वाले स्विचेस तो ख़राब है, ऐसा कुछ।
तो <laughs> ये ये कंपनी के हैं। ये ये सर ये ये ख़राब जाएगी सर, बजते ही नहीं है
ये, ये वाले जो हॉर्न्स है, वेरी नाइस है, वेरी नाइस। ओके, ये जो रेयर फेंडर है इसके अंदर मैं देख रहा हूँ कि लाइट की असेंबली, नंबर प्लेट की असेंबली भी कुछ डिफरेंट है, तो इस पर क्या काम किया हुआ है?
सर। एक्चुअली अगर हम क्लासिक का ओरिजिनल फेंडर देखेंगे तो वो यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पर ख़त्म होता है, तो सर हमारा इतना एरिया जो है वो कवर्ड हो जाता। उस चीज़ को रिप्लेस करने के लिए हमने यहाँ पे थंडरबर्ड का ब्रैकेट यूज़ करा है, इंडिकेटर्स उसी में इंस्टॉल कर दिए और ये ट्रायम्फ की हमने इसमें लाइट यूज़ करी है।
अच्छा, और इतनी सारी कस्टमाइजेशन के बाद अगर हम बाइक पे बैठे हैं तो हेलमेट कैसे पहनेंगे, हेलमेट कौन सा होना चाहिए, तो उसके लिए कुछ इस टाइप का है। ये देखिए, ये है जो मेन राइडर है और ये है पिलियन के लिए, तो दोनों बिल्कुल सेम सेम अपने कॉम्बिनेशन के साथ में बैठेंगे और मतलब पूरे बाइक इन हेलमेट्स को पहनने के बाद कंप्लीट हो जाएगी। ये थोड़ा सा थोड़ा मॉडर्न टाइप से है, बट ये तो कंपनी के साथ ही मिलता है, तो इस इसका लुक मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा बेटर आने वाला है इस वाली कंडीशन में। अच्छा, PAINT job तो बहुत सारे लोग करवाते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा ध्यान से और एफर्ट्स के साथ तीन महीने लगा के PAINT job कराना बहुत ही मुश्किल होता है। अभी आप देख रहे हैं मैं चलता हुआ भी कैसा लग रहा हूँ, और जब हम इस टाइप की कस्टमाइजेशन करवाते हैं तो इसमें हमारा एक पर्सनल टच होता है, और वो जो पर्सनल टच होता है ना, वो शायद आप सभी को दिख रहा होगा कितना ज़्यादा धांसू लग रहा है ये इस वक्त। मज़ा आ रहा है मेरे को हल्की हल्की इसको राइड करने में। लेफ्ट से देखो चाहे राइट से देखो, जो क्वालिटी ऑफ वर्क है उसके क्या ही कहने। और ये बाइक भी बुलेट पाँच सौ है, जो stealth black five hundred bike है ये, इसके अंदर पंच भी है, पावर भी है, तो ऐसा नहीं है कि आपने सजा तो ली लेकिन पावर नहीं है। ये जो राइड है ये काफ़ी अच्छी लगी मेरे हिसाब से भी है, हैंडल भी अच्छे अच्छा है इसका, और राइडिंग पोस्चर भी अच्छा है, और लुक्स वाइज भी आउटस्टैंडिंग है। जहाँ भी जाएंगे लोग मुड़ मुड़ के नहीं देखें तो बात ही अलग है।
इसका राइडिंग एक्सपीरियंस भी अच्छा था, इसका सीटिंग पोस्चर भी अच्छा है और इसके जो लुक्स हैं हर तरफ से वो भी बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं। बंदे ने पैसा लगाया, टाइम लगाया, एफर्ट लगाया, सब कुछ दिखता है। कुछ बिल्ड्स में ऐसा होता है हम मेहनत करते हैं, पैसा लगाते हैं, टाइम लगाते हैं, लेकिन दिखता नहीं है। लेकिन इस बिल्ड के अंदर सब कुछ दिखता है, सब कुछ, हर एक चीज़ एस टू एस। ऐसा नहीं है टेक्नोलॉजी नहीं है। टेक्नोलॉजी देखो, टेक्नोलॉजी मीन्स लाइट सिस्टम, ये जो कंसोल बना रखे हैं जो मैंने अभी आपको दिखाया, तो यही होता है एक शौक। और इसी शौक को आप टाइम पे पूरा कर लें या टाइम के बाद पूरा कर लें, फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन शौक पूरा करना वो चीज़ एक मेन होती है। क्योंकि जैसे कि मैं बोलता हूँ, शौक की ना ही तो कोई कीमत होती है और ना ही कोई उम्र। ये जो KingsRideShow है ये इस टाइप का शो है जिसके अंदर जो ऐसे राइडर्स हैं, जो ऐसे बाइकर्स हैं जो अपनी बाइक्स को सजाते हैं, संवारते हैं और अपना पर्सनल टच देते हैं। इस शो में मैं उन लोगों को दिखाता हूँ, उन लोगों की बाइक्स आपको दिखाता हूँ। तो कैसा लगा ये वीडियो? मेरे को तो ये बाइक देख के और चला के बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। आप भी इस शो में आ सकते हैं। आप Instagram पे जाइए, वहाँ पे अपनी बाइक की पिक्स मुझे सेंड करिए और पर्सनली हम Instagram पे बात कर सकते हैं। तो चलो बाय बाय। आज है होली, सबको होली की बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत बहुत अच्छे से खेलो, सेफली खेलो होली। इसी के साथ ख़त्म करते हैं आज ये वाला वीडियो। कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट्स में। नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, पुराने हो तो लाइक करके दाओ। तो चलो bye bye, keep watching, keep rocking, King Indian, bye bye.